Hello guys, welcome to the new video of Trap Traders. So guys, ये वीडियो बहुत ही पावरफुल है ना, बहुत ही दमदार होने वाला है। इसमें हम लोग एक बहुत ही कमाल के पावरफुल ट्रेडिंग सेटअप के बारे में बात करने वाले हैं, जो कि बहुत ही प्रॉफिटेबल, जिसका यूज़ करके आपको मिनिमाइज गाइज और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर सकते हो। तो गाइज ये स्ट्रैटेजी बहुत ही कमाल का, बहुत ही पावरफुल है, ये हर जगह पे काम करता है। बस इसमें आपकी सही ज़रूरत है, सही टाइम पे सही एंट्री बनाने की और प्रॉफिट बनाने की। trading strategy को मैंने यूज़ करके गाइज सिंपली वन रुपये का रिस्क लेके उसके सामने मैंने eleven times, twelve times, seven times, eight times का प्रॉफिट बनाया गया। तो गाइज ये स्ट्रैटेजी को आपको सीखना है तो सिंपली आपको सबसे पहले इस चैनल को, हमारा जो चैनल है इसको सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसमें बहुत सारे वीडियो है रिलेटेड ट्रेडिंग्स के, तो आप उसको देख सकते हो। और इसमें हमने अभी मार्केट एनालिसिस का एक नया सीरीज स्टार्ट किया है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो और देख सकते हो अगले दिन मार्केट में क्या होने का सिचुएशन बनता है। चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले आपने चार्ट पे अपने इंडिकेटर सेक्शन में आके आपको सिंपली यहाँ EMA जिसको हम लोग बोलते हैं, और इस EMA का एक स्पेशल सेटिंग होता है गाइस नाइन होता है, तो आप इसको चेंज करके इलेवन कर लेना। और जैसे ही आप अपने इलेवन करके ओके का बटन प्रेस करोगे तो कुछ आपको इस टाइप का वो एक लाइन ड्रॉ हुआ दिखेगा, जो कि बहुत ही पावरफुल होता है गाइस, बहुत ही पावरफुल है। जैसे कि मैं आपको अभी बैक टेस्टिंग करके दिखाने वाला हूँ। सबसे पहले गाइस हमारा पहला रूल होता है, जो हमारा पहला प्रिंसिपल है, अपना प्राइस एक्शन देखना। प्राइस एक्शन मतलब पैटर्न्स को पहचानना गाइस। इसके बिना कोई भी ट्रेड मत लेना। अपना रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना, रिस्क क्या है आपका, रिवॉर्ड क्या है, ठीक है, उसको मेंटेन करना और अपना साइकोलॉजिकल लेवल्स अपना सब देखते हुए करना गाइस, ठीक है। ये स्ट्रैटेजी हर जगह पे प्रॉफिटेबल, जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, सब जगह पे इसने काम किया है। ऐसा कोई भी जगह नहीं है जहाँ पर इसने आपको लॉस में एग्जिट करा हो। मैक्सिमम टाइम आपको इसने अपने आपके प्रॉफिट को मैक्सिमाइज़ किया गया। तो, तो जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, सिंपली यहाँ से अपना प्राइस जो था एक बहुत ही टाइम से साइडवेज मार्केट में रेंज कर रेंज में घूम रहा था, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो साइडवेज मार्केट है, ठीक है। यहाँ पर आकर इस कहीं पे इस कैंडल ने इस रेंज का ब्रेकआउट दिया गया, देख सकते हो। पर अपना एंट्री तो यहीं पर बन चुका था, जैसे कि अपना एंट्री यहीं से बन चुका था, ठीक है, एंट्री यहीं से कंफर्म हो चुका था। बट अपन को अपना psychology, price action, risk reward maintain करके ट्रेड लेना है। इसके लिए मैंने एक ये साइकोलॉजिकल लेवल्स जो है इसको ब्रेकआउट होने दिया। जैसे कि यहाँ पर आके ये ब्रेकआउट हुआ और इसके ब्रेकआउट पे जैसे ही इसके ब्रेकआउट पे एक ये ग्रीन कैंडल बना, मैं समझ गया यहाँ से एंट्री कंफर्म होने वाला। और प्लस ये जो अपना कैंडल्स है वो हमेशा EMA के नीचे बनना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट है जो भी ये EMA है ना, इसके नीचे कैंडल क्लोज हो रेड कैंडल, तो आपको पुट के लिए ट्रेड लेना है, और अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे ग्रीन कैंडल तो आपको कॉल के लिए ट्रेड लेना है। सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे अहमियत रखने वाली ये बात है, इसको सीख लो, समझ लो, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आपको दिखा, यहाँ पर जैसे EMA के नीचे आए और यहाँ पर ब्रेकआउट हुआ अच्छे कैंडल के साथ, यहाँ पर एक ग्रीन कैंडल जिससे एंट्री कंफर्म हुआ मेरा, क्योंकि एक रिटेस्ट काइंड का हुआ। और साथ में अगर आप यहाँ से अपना रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करके यहाँ से एंट्री, यहाँ का स्टॉप लॉस लगाते हैं और अपन के पास सिंपली इतना बड़ा टारगेट होता है गाइस, देख सकते हो। अगर आप यहाँ पर अपना प्लॉट करके देखोगे टारगेट लेवल्स को। तो सिंपली गाइस अगर आप इस कैंडल से अपने एंट्री बनाते हैं, इसका लो होता है आपका स्टॉप लॉस। ये देखो गाइस सिंपली आप इस स्ट्रैटेजी का, simple strategy का यूज़ करके गाइस अपन ने कितना प्रॉफिट वन इस टू सिक्स का गाइस यहीं पर हम लोग प्रॉफिट कर लिया, ठीक है। मतलब एक रुपये का स्टॉप लॉस और छः रुपये का प्रॉफिट गाइस। सोचो सिर्फ एक स्ट्रैटेजी को यूज़ करिए, एक प्राइस एक्शन, एक लाइन को ड्रॉ करके गाइस। तो ये एक स्ट्रैटेजी बहुत ही कमाल का है। आगे हम लोग और भी बात करने वाले हैं, तो चलिए हम और कुछ भी बैक टेस्टिंग रिजल्ट्स को देख लेते हैं। तो गाइस जैसे ही अगर मैं अपने टाइम में पीछे आपको सही सही स्ट्रैटेजी दिखाने के लिए सही जगह जगह पे जाता हूँ, जैसे ही मैं ओके करता हूँ, ठीक है, तो देख सकते हो गाइस कॉल का एक पुट का आपको स्ट्रैटेजी दिख रहा है, आपको दिखेगा ये मार्केट बहुत टाइम से एक साइडवेज रेंज में घूम रहा था, ठीक है। अचानक से आके कुछ ऐसा इसमें वॉटैलिटी आया, मार्केट हाई डब्ल्यू पैटर्न बनाया, ठीक है, और यहाँ पर आके फेल हो गया। यहाँ पर एक प्राइस एक्शन बना, एक ट्रायंगल, इसका ब्रेकआउट हुआ, अगला कैंडल एक और बड़ा कैंडल जिससे कि EMA का ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। बट अपन ने यहाँ पर स्टिल एंट्री नहीं बनाया, अपना एंट्री यहीं कंफर्म हो चुका था, प्लस इसका लेवल्स भी टूट चुका था। बट अपन को सेफ ट्रेड लेना है तो अपन को सबसे पहले एक साइकोलॉजिकल लेवल्स को ब्रेक होने का इंतजार करना, नहीं तो अपना एंट्री तो पहले ही बन चुका था गाइस। बट अपन को साइकोलॉजी के हिसाब से अपना रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करके करना, क्योंकि आप अगर इस यहाँ पर एंट्री बनाते तो आपको इतना बड़ा स्टॉप लॉस लगाना पड़ता, जो कि एकदम बेवकूफ़ी वाला बात है। इसीलिए हमने अपना इस लो को ब्रेक होने दिया, अपन ने यहाँ से एंट्री बनाया, यहाँ का स्टॉप लॉस जो कि अपना मान के चलोगे तो पाँच रुपये का आपका ऐसे लग रहा था गाइस, ठीक है, और उसके सामने आपको मिल रहा था ऑलमोस्ट, अगर आप पाँच रुपये का स्टॉप लॉस लगा तो आपको पच्चीस रुपये का टारगेट है, पच्चीस से ज़्यादा गाइस, पच्चीस से तीस रुपये का टारगेट आपको ईजिली मिल रहा था। सोच रहे हो एक पाँच रुपये का स्टॉप लॉस और थर्टी रुपीज़ का टारगेट। अगर आपको विश्वास नहीं हो तो आपको यहाँ पर हम देख सकते हो नाइन एक्स प्रॉफिट है गाइस, नाइन एक्स प्रॉफिट का यहाँ पर हमने लिखा है। जैसे कि आप यहाँ पर जैसे ही अपना ये प्लॉट करते हैं, यहाँ से देखो गाइस सिंपली जस्ट देख सकते हो आपको टेन एक्स प्रॉफिट तक गाइस आपको मिल गया, टेन एक्स प्रॉफिट। सोचो गाइस, बस सिंपली एक स्ट्रैटेजी को यूज़ करके। अगर आप और भी आगे चलोगे और भी अगर आपको दिखाया जाए बैक टेस्टिंग रिजल्ट्स, तो गाइस देख सकते हो जैसे कि एक मैं और आपको दिखाता हूँ back testing result put side के लिए। तो यहाँ पर हमने अगेन एट एक्स मार्जिन लिया है, ठीक है, एट एक्स मार्जिन मतलब एट एक्स प्रॉफिट अपन ने कमाया, अपने एक रुपये का स्टॉप लॉस लगा के अपने प्रॉफिट को एट टाइम्स ग्रो किया। जैसा कि आप देख सकते हो फिर से साइडवेज मार्केट हुआ, अपन ने इसको आराम से अच्छा कैंडल से ब्रेक होने का इंतजार किया, जैसा कि यहाँ पर ब्रेक हुआ। अब यहाँ पर ब्रेक होने के बाद अपन यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगाते हैं, तो अपन यहाँ से एंट्री बनाते हैं, ठीक है। यहाँ पर ऑलमोस्ट आपका छः रुपये का एस एल आ रहा था आपके कैपिटल पे, ठीक है, और इसके सामने आपको गाइज मिल रहा था ऑलमोस्ट हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट।
सोचो गाइस, सिंपली एक स्ट्रैटेजी, एक EMA strategy को फॉलो करना है, प्राइस एक्शन को फॉलो करना है। बस आपको गाइस करना इतना है कि जो भी स्ट्रैटेजी फॉलो कर रहे हो उसको एकदम अपने रूल रेगुलेशन और डिसिप्लिन के साथ फॉलो करना है। सिंपली अपन यहाँ पर अपना लगाते हैं, ठीक है। स्टॉप लॉस बहुत ही छोटा गाइस, केवल आपको दिख रहा है इतना बड़ा है, ये कुछ नहीं है स्टॉप लॉस। इसका देखो गाइस फोर्टीन, ज़ीरो पॉइंट वन फोर, ये बहुत छोटा गाइस, बहुत छोटा स्टॉप लॉस। इसके सामने आप प्रॉफिट देखो गाइस, देख रहे हो नाइन एक्स प्रॉफिट। यहाँ तो मैंने फिर भी एट एक्स लिख दिया, नाइन एक्स प्रॉफिट है गाइस, नाइन एक्स जस्ट। उसके बाद ये ट्रेंड रुका नहीं, अगले दिन फिर से कंटिन्यू हुआ, फिर से अपन ने यहाँ पर तो एग्जिट कर लिया। उसके बाद फिर से वापस से प्राइस एक्शन बना, एक ट्रायंगल पैटर्न अगर आप देखोगे, एक ट्रायंगल पैटर्न का फिर से यहाँ से एक पैटर्न बना और उसके साथ ही अगर ब्रेकडाउन होता है, इसके साथ यहाँ पर आपका ब्रेकडाउन कंफर्म हुआ एक छोटा सा स्पिनिंग कैंडल के साथ, जो कि एक एंट्री को अपना कंफर्म फिर से किया, अपन फिर से यहाँ से बनाते और सेवन एक्स प्रॉफिट गाइस। देखो फिर से आपका यहाँ से एंट्री कंफर्म हुआ, इस बार तो और छोटा स्टॉप लॉस है क्योंकि जस्ट ब्रेकडाउन हुआ और यहाँ पर स्पिनिंग बनाया कैंडल, तो यहाँ पर आपको और छोटा स्टॉप लॉस लगेगा, बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस, उसके सामने आपका बहुत बड़ा प्रॉफिट है। यहाँ तो इलेवन एक्स प्रॉफिट है गाइस, आप almost seven to eleven x profit expect कर सकते हो इस trading strategy को यूज़ करके। सिंपली अपना रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करना गाइस, बस और कुछ नहीं, ठीक है। तो और आपको बैक टेस्टिंग रिजल्ट दिखाते हैं अब कुछ कॉल साइड के लिए, तो आपको मैं सिंपली आ जाता हूँ अपना जहाँ से मेरे को आपको दिखाना है, ठीक है। तो देख सकते हो गाइस, जैसे कि यहाँ पर आप देखो फिर से अगेन अपन यहाँ पर साइडवेज मार्केट देखें, एक डाउनफॉल आया, उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली साइडवेज हो गया, कहीं भी मूवमेंट नहीं दे रहा, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पर एक अच्छा खासा फॉल आया, EMA के नीचे क्लोजिंग, यहाँ से आपको इधर भी आप ट्रेड लेते हो तो एंट्री बनता, आपका बनता प्रॉफिट, बट यही कि हम लोग को अपने psychological levels risk reward maintain करना है, तो यहाँ पर मैंने नहीं लिया क्योंकि इस साइकोलॉजी के हिसाब से फिट नहीं बैठ रहा था। उसके बाद वापस से अपना डिमांड सप्लाई के पास आया मार्केट, सपोर्ट के पास, यहाँ पर आके एक इन्वर्टेड हैमर बनाया, ठीक है, एक अच्छा बड़ा कैंडल, उसके बाद छोटा सा कैंडल और ये इनसाइडिंग कैंडल्स बना, उसके बाद एक बड़ा सा बिग बार बना के ब्रेकआउट हुआ। अभी भी मैंने एंट्री नहीं बनाया क्योंकि ये रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से बैठ नहीं रहा था, जस्ट मैंने इसका वेट किया इस लेवल को ब्रेक होने का, जैसे कि इस कैंडल ने अपना एंट्री तो कर दिया था, बट मैंने वेट करा इस कैंडल को बनने का, जैसे ही एक कैंडल बना है यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस लगा, यहाँ से ट्रेड लेना है और गाइस प्रॉफिट ही प्रॉफिट। बस देख सकते हो, अगर आप यहाँ पर अपना टारगेट लगा के देखोगे तो नाइनटीन एक्स प्रॉफिट गाइस, ये रुका नहीं कैंडल, कहीं भी नहीं रुका गाइस, बस चलता गया। देखो एकदम छोटा सा आपका स्टॉप लॉस, एंट्री आपको पहले कंफर्म हो जाता है गाइस, ठीक है, बट अपन को अपने रिस्क रिवॉर्ड मेंटेन करके साइकोलॉजी के हिसाब से करना है। तो गाइस देख सकते हो, देख सकते हो गाइस नाइनटीन एक्स का प्रॉफिट, नाइनटीन एक्स, एक रुपये का स्टॉप लॉस आपका लगा, उसके सामने नौ नाइनटीन रुपीज़ आपने कमाया गाइस। सोच सकते हो यह मामूली बात नहीं है, सिंपली इस एक स्ट्रैटेजी का यूज़ करके गाइस इतना प्रॉफिटेबल स्ट्रैटेजी है। तो गाइस हो सकता है आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल।